जिला ऊना के कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र के लोग लंबे समय से गोविंद सागर झील के पानी को पेयजल और सिंचाई के रूप में इस्तेमाल करने की मांग उठाते आ रहे थे। प्रदेश सरकार ने केंद्र सरकार के साथ बातचीत करते हुए BBMB के माध्यम से विवाद को सुलझाते हुए हिमाचल के लोगों को एक सौगात देते हुए इस पानी के इस्तेमाल करने की छूट प्रदान करवाई है। मंगलवार को प्रदेश कांग्रेस महासचिव विवेक शर्मा ने सर्किट हाउस ऊना में पत्रकार वार्ता का आयोजन किया। इस दौरान उन्होंने मंजूरी दिलवाने के लिए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह का आभार व्यक्त किया और कहा कि अब प्रदेश के लोगों को गोविंद सागर झील के पानी का इस्तेमाल करने के लिए किसी से भी कोई परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी।
अतीत में जब पिछला चुनाव लड़ने का मौका मुझे मिला, उसके बाद लगातार पाँच साल हमने लोगों के साथ एक वायदा किया था कि आने वाले समय में जब सरकार कुटलैहड़ में प्रदेश में और कुटलैहड़ में जब परिवर्तन होगा तो हमने लोगों से वायदा किया था कि गोविंद सागर डैम से, क्योंकि जो अतीत में सरकार रही उन्होंने डबल इंजन सरकार होने के बावजूद भी कभी उस जो कार्य को जो करवा नहीं पाए। हमने वायदा किया था कि हम सरकार बनते ही इस मांग को उठाया जाएगा और गोविंद सागर डैम से जो है BBMB से पानी उठाने की जो जो परमिशन है वो हम लेंगे। और आज मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आदरणीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी का, जिन्होंने केंद्र की सरकार के साथ इस बात को रखकर और हिमाचल और कुटलैहड़ के लोगों के हितों को देखते हुए जो है वो आज इस बात की अनुमति जो मिली है कि अब हमें गोविंद सागर डैम से पानी उठाने के लिए BBMB को से परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी, चाहे वो पानी पीने के लिए हो, चाहे वो एग्रीकल्चर खेती के लिए हो। एक बहुत बड़ा कदम जो है वो आज सराहनीय कदम जो है वो सरकार द्वारा उठाया गया। इससे मैं दिल इससे के लिए मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा आदरणीय सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने, जिन्होंने एक बहुत बड़ी राहत जो है कुटलैहड़ और गोविंद सागर डैम के जो से लोग उठे थे, जो परिवार और जो यहाँ से जिन लोग गए थे उनके के लिए जो जो कार्य किया गया।
पंजाब केसरी टीवी के लिए ऊना से अमित शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।